नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। यहां आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं कुछ क्वार्टरली नंबर्स जो आते हुए दिख रहे हैं उनके बारे में। साथ ही साथ बाजार ऐसा लग रहा है आज बजट है, क्योंकि जिस हिसाब से वॉलेटिलिटी देखने को मिल रही है ये है असली बजट की वॉलेटिलिटी। बट आज Market में कोई बजट नहीं है, केवल वॉलेटिलिटी है और बढ़िया तेजी है। इनफैक्ट बाजार सुबह लगभग ग्लोबल संकेत के दम पर डेढ़ सौ पॉइंट्स के समथिंग ऊपर खुला, उसके बाद और तेजी बनी। बाईस हजार का लेवल निकालने के बाद लाइफ हाई लगाया एक बार फिर से निफ्टी ने बाईस एक सौ छब्बीस के करीब का, और वहां से एक शार्प सेलिंग आई। दस मिनट में ही निफ्टी ऑलमोस्ट ऊपर से दो सौ पॉइंट तक टूटा। इस बीच में निफ्टी ने इक्कीस हजार आठ सौ तीस चालीस का, आठ सौ पांच का इनफैक्ट लो लगाया और अभी दोबारा रिकवरी आ रही है। लगभग twenty one thousand eight seventy के लेवल्स पे निफ्टी आपके लिए ट्रेड कर रहा है। तो Market में तो फुल एक्शन है, वॉलेटिलिटी भी है। मेरे को लगता है दोबारा से यहां से बाईस हजार की तरफ निफ्टी बढ़ना चाहिए। जिस हिसाब से पॉजिटिविटी बनी हुई है, मूड माहौल बना हुआ है, जो डेटा बन रहा है वो सब पॉजिटिव है। लेकिन ये जो शार्प सेलिंग आई है दस मिनट में, ये इतनी तेज नहीं होनी चाहिए थी, मतलब प्रेशर से आई है, ये दिक्कत है। अदरवाइज ओवरऑल Market ठीक दिख रहा है। किसी को भी कोई भी पोजीशन रखनी है तो मैं आपके साथ सिर्फ एक ही चीज बोलना चाहूंगा, इक्कीस हजार सात सौ का आप एसएल रखेंगे और पोजीशन में लॉन्ग साइड पे बैठेंगे। इक्कीस सात सौ पचास सात सौ का एसएल ब्रेक होगा तो हम दोबारा से समझ लेंगे कि Market ने ये जो उछाल दिया है ये एक ट्रैपिंग थी, ये फॉल्स ब्रेकआउट था और फिर बाजार नीचे जा रहा है इक्कीस तीन सौ, इक्कीस दो सौ की तरफ। लेकिन जब तक इक्कीस सात सौ पचास सात सौ ब्रेक नहीं होता, मेरे को लगता है आपको अब लॉन्ग साइड पे ही बैठना बेटर रहेगा। <clears throat> अब आता हूं मैं निफ्टी पे। निफ्टी सबसे ज्यादा, सॉरी बैंक निफ्टी पे, बैंक निफ्टी ज्यादा वॉलेटाइल होता हुआ दिखाया आप सभी को। ये डिटेल एनालिसिस करूंगा मैं आप सभी के साथ थ्री थर्टी वाली वीडियो में। अभी मैं आप सभी के लिए वापस से टॉपिक पे लौटता हूं अपने क्वार्टरली नंबर्स वगैरह पे। तो पहले तो रिजल्ट्स बता दूं, टोरेंट फार्मा के जस्ट अभी अभी नंबर आए हैं, नावा इंडिया, नावा लिमिटेड के नंबर्स आते हुए दिखे हैं, Sundram fasteners, Mahindra holidays, Whirlpool India, Dnora India, Dhanu, Dhanuka Agritech, इन सब के नंबर्स आते हुए दिखे हैं। इंटरेस्टिंगली मैं आपको एक डेटा बताना चाहता हूं, मेटल्स स्टॉक्स का। मेटल स्टॉक काफी तेजी से उछाल मारते हुए दिख रहे हैं, तो उनपे एक आपको रडार पे रखना ही रखना है। स्पेशली नेल्को, सेल, ये जो छोटे छोटे प्राइस वाले मेटल स्टॉक्स हैं इनमें। अब आता हूं मैं रिजल्ट्स पे। तो सबसे पहले वायरपूल इंडिया के रिजल्ट्स देख लेते हैं। कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट कंपनी का 25 करोड़ से बढ़कर 28 करोड़ का हो गया है। रेवेन्यू 1300 करोड़ के सामने थर-, 1530 करोड़ पे आया है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। हल्की सी इंप्रूवमेंट आ रही है, स्टॉक का प्राइस आधे परसेंट ऊपर है। ये एक बहुत ही बड़ा अंडर परफॉर्मर साबित हुआ है बीते दो ढाई सालों में। अगर इसके, आ, कामकाजी मुनाफे की बात की जाए तो लगभग 44 करोड़ से बढ़कर 63 करोड़ पे आया, तो काफी बढ़िया जंप है, 50% का जंप आ रहा है। मार्जिन्स देखें तो 3.38% से बढ़कर 4.08% में, तो शायद ये रिकवरी के संकेत आ रहे हैं वायरपूल इंडिया के लिए। महिंद्रा हॉलीडेज के नंबर्स की बात की जाए तो कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट कंपनी घाटे से मुनाफे में आ गई है। पहली बात तो 12 करोड़ के घाटे के सामने साढ़े ग्यारह करोड़ का मुनाफा पेश करा है कंपनी ने। रेवेन्यू 600 करोड़ के सामने 630 करोड़ है तो ज्यादा कुछ खास नहीं बढ़ा है। मार्जिन 15 परसेंट से बढ़कर 16.56 परसेंट पे हो गए हैं, तो ये इंप्रूव हुए हैं। कामकाजी मुनाफा 90 करोड़ के सामने 105 करोड़ का हो गया है। स्टॉक पांच परसेंट ऊपर है। सुंदरम फास्टनर्स की बात की जाए तो फ्लैट है शेयर का प्राइस और प्रॉफिट कंपनी का 117 करोड़ के सामने 130 करोड़ पे आया है। रेवेन्यू लगभग 1400 करोड़ से घटकर 1370 करोड़ का आया है। मार्जिन में लगभग 72 बेसिस पॉइंट्स की इंप्रूवमेंट है और इसी के साथ 14.72 परसेंट पे आते हुए दिखे और कामकाजी मुनाफा 196 करोड़ के सामने 200 करोड़ पे आया है। इन लाइन कह लीजिए, कुछ खास तो लग नहीं रहा है मेरे को। नावा लिमिटेड लगभग चार परसेंट ऊपर है, शेयर का मुनाफा लगभग 245 करोड़ से बढ़कर 330 करोड़ का आया है, तो इंटरेस्टिंग है। रेवेन्यू 880 करोड़ के सामने 930 करोड़ है और कामकाजी मुनाफा 400 करोड़ से बढ़कर 410 करोड़ है, कुछ खास नहीं है। टोरेंट फार्मा सबसे पहले बाईस रुपए प्रति शेयर का कंपनी ने अपने निवेशकों को दिया है डिविडेंड। कंपनी के मुनाफे की बात की जाए तो कंपनी ने कंसोलिडेटेड मुनाफा 440 करोड़ का पेश करा है, दो सौ बानवे करोड़ के सामने अनुमान 360 करोड़ का था, तो बीट करा है, बेहतरीन नंबर है। एबिटा कंपनी का 724 करोड़ के सामने 870 करोड़ पे है, तो ये भी बढ़िया है, 850 का अनुमान था। मार्जिन 31.81 परसेंट पे है, 30 परसेंट का अनुमान था। तो नंबर्स तो हर एक पैमाने पे अच्छे आ रहे हैं, लेकिन शेयर का प्राइस आपके लिए आधे परसेंट के समथिंग नीचे ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। ओवरऑल नंबर्स में पूरी तरीके से थम्स अप दूंगा, कोई इशू नहीं दिखता है मेरे को। <clears throat> आज लीड तो एकमात्र एनर्जी सेक्टर अलग ही दिख रहा है, मतलब बहुत ही तूफानी तेजी है, तीन परसेंट ऊपर है। और जरा नजर मारिए एक बार फिर से बीपीसीएल पे, जो कि आपके लिए इस समय दस परसेंट एग्जैक्टली सर्किट लगा चुका है, 560 के लेवल्स पे आके खड़ा हो गया है। निफ्टी इक्कीस आठ सौ नब्बे पे आ चुका है और मेरे को लगता है थोड़ा और ऊपर जाना चाहिए। तो ये अभी दोबारा से रिकवरी मोड में चल रहा है आपके लिए। तो ये पूरी की पूरी अपडेट थी मेरी तरफ से, होप आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.